हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों अब हम एनालिसिस करेंगे nifty 50 का। बैंक nifty के एनालिसिस की वीडियो चैनल पर अपलोड कर दी गई है, आप जाके देख सकते हैं। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ डिस्कशन होने वाला है nifty 50 के बारे में। जैसे कि कल मैंने आपको बताया था, कल आपको साइडवेज मार्केट देखने को मिला और एक पैटर्न बना, जो मैंने आपको चार पैटर्न बताए हुए हैं, ट्रायंगल वाला पैटर्न, ट्रेंड लाइन से मिलके बना हुआ पैटर्न और एक पैरेलल पैटर्न। तो यहाँ पे कौन सा पैटर्न हमें देखने को मिला था? Parallel pattern. सेम ही पैटर्न हमें आज देखने को मिल रहा है, यानी कि हमारे लिए कल के दिन भी अपॉर्चुनिटी बनेगी। साथ ही साथ यहाँ पे कुछ चीजें और हो गई, जो पहले सपोर्ट बना हुआ था अब वो रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है। ये भी सिचुएशन हम समझ गए, क्योंकि हम जानते हैं अगर कोई सपोर्ट जोन है, ब्रेकडाउन मिलता है तो वो रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करता है। हायर प्रोबेबिलिटी होती है जितना मजबूत वो सपोर्ट था उतना ही मजबूत वो रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करे। ये सिचुएशन आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है। पहले ये एक सपोर्ट था और ब्रेकडाउन मिलने के बाद ये एक रेजिस्टेंस के रूप में आपको काम करता हुआ दिखाई दे रहा है। ये सिचुएशन आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है। अब यहाँ पे एक एक पॉइंट का डिस्कशन करते हैं। आप पैरेलल पैटर्न के बारे में जानते होंगे, अगर आप इन चारों पैटर्न के बारे में नहीं जानते तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट मैंने इन पे वीडियो प्रोवाइड की हुई है, आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं कि ऊपर की तरफ इस जोन में हमारा रेजिस्टेंस पड़ा हुआ है। यहाँ पे कुछ चीजें और ऑब्जर्व करने लायक है। एक तो इस जोन में ये जोन हमारे लिए खास क्यों है? थर्ड का डे हाई इस जोन में है, साथ ही साथ सेकंड का डे लो इस जोन में है, साथ ही साथ 28 का डे हाई भी इसी जोन में आपको यहीं पे दिखाई दे रहा है। ये तीनों सिचुएशन आपको इस जोन में दिखाई दे रही है, इसलिए ये जोन आपके लिए खास हो जाता है। ठीक वैसे ही अगर मार्केट यहाँ पे डे क्लोजिंग से ऊपर की तरफ गया तो यहाँ तक आप स्कैल्पिंग कर सकते हैं, और अगर डे क्लोजिंग से नीचे आया तो डे लो तक आप स्कैल्पिंग कर सकते हैं। एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी आपको कब मिलेगी? थर्ड के आपको डे हाई पे और थर्ड के डे लो पे आपको फोकस रखना है, क्योंकि डे हाई का ब्रेकआउट मिलता है तो आपके लिए Previous Day High के ब्रेकआउट वाली स्ट्रेटेजी काम करती हुई दिखाई देगी। ठीक वैसे ही अगर आपको डे लो का ब्रेकडाउन मिलता है तो आपके लिए प्रीवियस डे लो के ब्रेकडाउन वाली स्ट्रेटेजी काम करती हुई आपको यहां पे दिखाई देगी। आपको यहां पे क्या सिचुएशन दिखाई दे रही है? सीधे सीधे आप यहां पे देखेंगे, आपको फोकस करना है Previous Day High पे और प्रीवियस डे लो पे। अगर Previous Day High का ब्रेकआउट मिलता है तो इसके according entry, stop loss, target decide करनी है। प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग भी मैं आपको बताऊंगा। अगर प्रीवियस डे लो का आपको ब्रेकडाउन मिल रहा है, इसके अकॉर्डिंग आपकी एंट्री, स्टॉप लॉस और टारगेट डिसाइड होना चाहिए। फिलहाल सिचुएशन को समझते हैं। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होके आपको दिखाता है पॉजिटिव मोमेंटम, तो उस सिचुएशन में हम इंतजार करेंगे इसके डे हाई के ब्रेकआउट का। किसके डे हाई के? थर्ड के डे हाई का, जो कि हमारे लिए Previous Day High भी है। और इस सिचुएशन में जो आपके लिए अगली रुकावट बनेगी, अगला रेजिस्टेंस बनेगा, वो बनेगा सेकंड का डे हाई। और साथ ही साथ यहां पे आपको एक बात और ध्यान रखनी है, 18,200।
क्योंकि अगर आपको इसके सेकंड के डे हाई का ब्रेकआउट मिल जाए तो ये मत सोचने लग जाना कि लॉन्ग पोजीशन बना लो, क्योंकि एक नजदीकी रेजिस्टेंस बैठा हुआ है। अगर आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप पोजीशन में बने रह सकते हैं, नहीं तो इस जोन में जाते ही आपको अपनी प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट करनी है। फिर यहाँ पे देखना है क्या प्राइस एक्शन बन रहा है। अगर रिजेक्शन देखने को मिला तो सेलिंग अपॉर्चुनिटीज मिलेगी, क्योंकि सेकंड को भी मार्केट ने इसका ब्रेकआउट देने की बहुत कोशिश की लेकिन दे नहीं पाया, तो आपके लिए एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के रूप में एक्ट करता हुआ दिखाई देगा। एक बेहतरीन ब्रेकआउट आपको 18,200 के बाद ही सोचना है। मैं फिर से लिख देता हूं, 18,200, 18,400 और 18,000, इन जोन में जाते ही यहाँ पर हम अपनी प्रॉफिट बुकिंग करेंगे, क्योंकि नीचे की तरफ हमारे लिए इंपॉर्टेंट कौन सा लेवल है, 18,000। तो यहाँ पे हम क्या देखेंगे, अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है, स्कैल्पिंग तो आपको पता है डे लो तक आप कर सकते हैं, इसका ब्रेकडाउन मिलता है तो आपको प्रीवियस डे लो का ब्रेकडाउन मिल जाएगा। तो इस सिचुएशन पे जो आपके लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट बनेगा वो 18,000 पे बनेगा। एक तो राउंड लेवल है, दूसरा हम यहाँ पे देखेंगे क्या प्राइस एक्शन बन रहा है। अगर यहाँ पे आपको हैमर मिला या पिन बार बुलिश कैंडल देखने को मिली तो बाइंग अपॉर्चुनिटीज पे हम ज्यादा फोकस करेंगे। लेकिन अगर मार्केट इसका ब्रेकडाउन देके चलता है अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ तो आप यहाँ पे सेलिंग अपॉर्चुनिटीज पे फोकस करेंगे। और उस सिचुएशन पे यहाँ पे आपके लिए ये वाला जोन काफी इंपॉर्टेंट हो जाएगा, अराउंड 17,960 के अराउंड, क्योंकि यहाँ पे हमने 28 को भी एक इंपॉर्टेंट रिजेक्शंस देखा था और जब मार्केट ने ब्रेकआउट दिया था एज ए सपोर्ट भी मार्केट ने इस जोन की बहुत ज्यादा रेस्पेक्ट की थी। यहां तक चीजें क्लियर हो गई। अब यहाँ पे एक और डिस्कशन करते हैं, अगर आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है उस सिचुएशन पे हम क्या करेंगे, उस सिचुएशन पे हम अपना पूरा फोकस कर देंगे इस वाले जोन पे, यानी कि थर्ड के डे हाई वाले जोन पे। अगर इसी के आसपास आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है और मार्केट बनाता है बुलिश कैंडल, ध्यान रखना बुलिश कैंडल अगर बनाता है और उस बुलिश कैंडल से मार्केट ऊपर चलता है तो आपके लिए रेजिस्टेंस बनेगा सेकंड का डे हाई, और फिर 18,200 पे आपको देखना है क्या प्राइस एक्शन बन रहा है। लेकिन अगर बियरिश कैंडल बनी तो आपके लिए जो सपोर्ट जोन बनेगा वो थर्ड का डे लो बन जाएगा। अगर इसका ब्रेकडाउन मिलता है तो 18,000 बन जाएगा। चीजें क्लियर हो गई। लेकिन वहीं पे अगर बात करें, अगर आपको गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिल गई, उस सिचुएशन पे हम क्या करेंगे, उस सिचुएशन पे हम अपना पूरा फोकस डे लो पे नहीं करेंगे, हम फोकस करेंगे 18,000 पे, क्योंकि 18,000 काफी नजदीक यहाँ पे दिखाई दे रहा है, तो पूरा फोकस इस पे करना है आपको। अगर गैप डाउन ओपनिंग आपको 18,000 के आसपास ही मिलती है, थोड़ा बहुत ऊपर या नीचे, और बनती है बियरिश कैंडल, और इस बियरिश कैंडल से मार्केट नीचे निकल जाता है, तो आप सेलिंग अपॉर्चुनिटीज पे फोकस करेंगे। नीचे की तरफ कौन-कौन से सपोर्ट रहेंगे वो भी मैं आपके साथ आगे डिस्कस करूंगा पिवट पॉइंट के अकॉर्डिंग, और रेजिस्टेंस का भी डिस्कशन करेंगे। लेकिन यहाँ पे एक बात ध्यान रखना, कि अगर आपको यहाँ पे बुलिश कैंडल देखने को मिल गई, गैप डाउन ओपनिंग होके आपको बुलिश कैंडल यहाँ पे देखने को मिल गई, तो अगला रेजिस्टेंस आपका ये है प्रीवियस डे लो। जब तक आपको प्रीवियस डे लो का ब्रेकआउट नहीं मिल जाता तब तक बाइंग के बारे में मत सोचना, सिर्फ और सिर्फ यहाँ तक एक छोटा प्रॉफिट बना लेना या स्कैल्पिंग करके प्रॉफिट बना लेना। बेहतरीन एंट्री आपके लिए प्रीवियस डे लो के ब्रेकआउट के बाद मिलेगी और यहाँ पे हमारी स्ट्रेटेजी भी एक्टिवेट होगी, प्रीवियस डे लो का ब्रेकआउट। क्लियर हो गई। अब मैं आपको सीधा लेके चलता हूं पिवट पॉइंट की तरफ। यहाँ पे आप देखेंगे अगर nifty 50 में आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिला, उस सिचुएशन पे जो हमें पहला रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 18,112 पे आपको दिखाई दे रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलता है, जो दूसरा हमें रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 18,142 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकआउट मिलता है, जो हमें तीसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, तीसरा रेजिस्टेंस बताने से पहले मैं आपको बता दूं, आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है, ये जस्ट educational पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। जो यहाँ पे मैं तीसरा रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 18,173 पे दिखाई दे रहा है। वहीं पे बात करें nifty 50 में, अगर आपको देखने को मिला एक नेगेटिव मोमेंटम, उस सिचुएशन पे जो हमें पहला सपोर्ट नजर आ रहा है 18,064 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकडाउन मिलता है, जो हमें दूसरा सपोर्ट नजर आ रहा है 18,012 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकडाउन मिलता है, जो हमें तीसरा सपोर्ट दिखाई दे रहा है ये 17,963 पे आपको यहाँ पे तीसरा सपोर्ट देखने के लिए मिल रहा है। दोस्तों इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताना एनालिसिस कैसे लग रहे हैं। नए हो चैनल पे सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना, जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.